कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग पर्यावरण की अगली सीरीज लेकर आ रहे हैं और पर्यावरण के प्रीवियस ईयर के पेपर के, क्योंकि महत्वपूर्ण हमने ये भी बताया था कि जब भी आप मैराथन क्लास को या सॉल्व तभी कर सकते हैं जब आप प्रश्नों को दिए गए सॉल्व कर लिए हो। चलिए देखते हैं कि करके एक प्रश्न आपके सामने है कि उस वैज्ञानिक का क्या नाम है जिसने सर्वप्रथम मच्छर के पेट के अंदर ताक झांक की और सिद्ध किया कि मलेरिया मच्छर से फैलता है। तो इस अनुसंधान के लिए दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। तो आप बताइए इसका जवाब क्या होगा, क्योंकि CTET के पूछे प्रश्न है और हमारे नोट्स में भी उपलब्ध है। अगर आपने नोट्स लिया होगा तो आपको इस प्रश्न का जवाब आपको पता होगा। तो आप जानते हैं कि इसके, इसका जो विकल्प सही है वो आपका है डी। डी क्यों है? क्योंकि आप जानते हैं जाल चार्ल्स डार्विन के संबंधित है, ग्रेगर मेंडल और जॉर्ज मिस्ट्रेट। अब रोनाल्ड रॉस क्या है? रोनाल्ड रॉस एक ब्रिटिशियन वैज्ञानिक थे जिन्होंने सबसे पहले मच्छर के पेट के अंदर ताक झांक की और सिद्ध किया कि मलेरिया मच्छर से फैलता है। इसके लिए दिसंबर 1902 में उन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया और यह पुरस्कार रोनाल्ड रॉस को मलेरिया के परजीवी के जीवन चक्र की खोज के लिए दिया गया था। इसलिए इसका जो विकल्प होगा वो रोनाल्ड रॉस अर्थात डी होगा। तो आप हमें बताइएगा चार्ल्स डार्विन का संबंध किससे है, ये हम अपनी तरफ से प्रश्न पूछ रहे हैं जिसका जवाब दीजिएगा। मटर के जो बौना पौधा, संकर पौधा को, लंबे पौधों को अपना प्रयोग निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक किया था? इसमें भी आपका Charles Miescher, Ronald Ross, grow Gregor Mendel और चार्ल्स डार्विन में से कौन सा है वो भी आप कमेंट करके आप उसका जवाब दीजिएगा। चलिए हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है आपके सामने है, रजत ने अपने मित्र से कहा, ध्यान दीजिएगा क्या कह रहा है कि रजत ने अपने मित्र से कहा मैं नहीं खेल सकता क्योंकि मुझे बुखार है, कंपकपी है, बुखार, सिरदर्द और अंत में पसीना आने के चक्र से गुजरता हूं। अब रक्त की जांच के बाद डॉक्टर ने मुझे कड़वी दवा दी है। रजत किस रोग से पीड़ित है? मैंने इस प्रश्न में रोग के लक्षण देख के रोग का नाम पूछना चाहता है। इस प्रश्न का सबसे बड़ा उद्देश्य है कि रजत एक लड़का है जो कह रहा है मैं खेल नहीं सकता क्योंकि मुझे बुखार है। बुखार कैसी है? कपकपी है, सिर दर्द है और पसीना आने के चक्र से गुजरता हूं। तो डॉक्टर ने उसे क्या कहा, क्योंकि इस कंडीशन में मलेरिया होता है। आप जानते हैं क्या होता है मलेरिया, क्या है मलेरिया, कपकपी लगना, बुखार, सिर दर्द, फिर पसीना आना मलेरिया का सबसे प्रमुख लक्षण है। और आपको भी ये पता होगा क्योंकि प्रश्न पीछे भी आ चुका है और हमारे नोट्स में भी था ये कि मलेरिया मादा मच्छर एनाफ्लीज के काटने से फैलता है। ठीक, और आप भी जानते हैं कि जो मलेरिया की दवा बन बनती है। सिनकोना वृक्ष की छाल कुनैन से मलेरिया की दवा बनाई जाती है। ठीक है, आगे बढ़ा जाए तो इस प्रकार हमने इस प्रश्न का जो जवाब था वो क्या था? मलेरिया था। तो अब हमें बताइएगा हैजा किससे फैलता है, इस प्रश्न का जवाब दीजिएगा। ये जल जनित रोग है, कौन सा रोग है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। या हैजा के प्रमुख लक्षण क्या है, क्योंकि आजकल जो प्रश्न बनाए जाते हैं प्रीवियस ईयर प्रश्नों का आधार बनाकर बनाए जाते हैं, इसलिए आप इसको भी एक बार देख लीजिएगा। आगे देखते हैं कि अलबरूनी कौन था। अलबरूनी कौन था, तो आप बताइएगा अलबरूनी कौन था। पहला है यहाँ पे, यहाँ पे देखा जाए वह एक कुतुब शाही सुल्तान था जिसने हमारे देश में लगभग चालीस वर्ष शासन किया। तो आप जानते हैं कि अलबरूनी कोई शासक नहीं था बल्कि इन्हें यात्री था। वह अफगानिस्तान का एक व्यापारी था जो हमारे देश में मेवों का बाजारों का अध्ययन किया था, मैंने वह मेवा के बाजार का अध्ययन किया था। फिर क्या रहा, वह उज्बेकिस्तान का यात्री था जिसने एक किताब लिखी जो हमारे देश के इतिहास के बारे में जानने में सहायक है। ये एनसीईआरटी किताब में है, हमारे नोट्स में। अगर आपने हमारे नोट्स लिया होगा तो आपको यह भली बात या विदित ज्ञात होगा कि इसका विकल्प क्या है। आगे देखते हैं, वह यहाँ पे आपको है, वह यात्री, वह एक यात्री था जिसने भारत के लोगों की संस्कृति का अध्ययन करने के लिए कश्मीर से कन्याकुमारी तक यात्रा किया। इस प्रकार इसका जो विकल्प सही है वो ये है कि वह उज्बेकिस्तान का यात्री था। इसने एक किताब लिखी थी, आपको पता है, तहकीक हिंद, जिसे किताबुल हक हिंद के नाम से भी जाना जाता है और हमारे यहाँ इतिहास जानने में सहायक है। और ये मोहम्मद गजनवी के सेना के साथ ये भारत आया था। अलबरूनी किसके साथ? भारत आया था, ठीक है। और अलबरूनी ने अपनी किताब में हिंदू के इतिहास, चरित्र, आचरण, व्यवहार, परंपरा आदि चीज का वर्णन किया है। तो आइए हम देखते हैं। और आज CTET, UPTET, SuperTET के हमारे ऑनलाइन क्लास भी उपलब्ध है। दी आप CTET, UPTET, SuperTET के अगर आपको ऑनलाइन क्लास चाहिए तो आपका मोस्ट वेलकम है और उसके लिए दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तथा हमारा फेसबुक अभी आगे भी हम लोग पढ़ेंगे, Facebook page E-Learning With Durgesh है, आप टेलीग्राम ऐप है E-Learning With Durgesh, वहाँ भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इसके साथ आपको अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, रात में जागने वाले जानवर हर चीज। देखिए ये प्रश्न अभी पीछे प्रश्न परीक्षा में पूछा था और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपने हमारा नोट्स लिया होगा, पढ़ा होगा, उसमें सारी चीज़ें आपको एक बार अध्ययन करने के लिए जरूर मिली होंगी। यह है कि रात में जागने वाले जानवर को हर चीज़ कैसी नजर आती है, तो आपको जानकर हैरानी होगी या जानते भी होंगे कि रात में जो जागने वाले जीव होते हैं उन्हें हर चीज़ केवल काली और सफ़ेद देखते हैं। माने रात में जागने वाले जंतुओं को हर वस्तु काली और सफेद ही दिखाई पड़ती है। ठीक, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। ये हमारे नोट्स में था और आपने नोट्स अगर लिया होगा तो आपको ये मिला होगा, आपने ऑनलाइन क्लास ज्वाइन किया होगा। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न आपके सामने है कि हाथियों के झुंड के बारे में सही कथनों को चुनिए। हाथियों के झुंड के बारे में सही कथनों को चुनिए। तो यहाँ पे आपका है कि ये एक एक करके यहाँ देखते हैं हम लोग कि हाथियों के झुंड में केवल हथनियाँ चौदह पंद्रह बच्चे ही रहते हैं। ठीक, फिर कह रहा है कि हाथियों के झुंड में किसी एक परिवार के सदस्य होते हैं। झुंड के सबसे बुजुर्ग हथनी पूरे झुंड की नेता होती है। एक झुंड में हथनी और बच्चों कितनी भी हो सकती है। तो यह प्रश्न हमने आपको हमारे नोट्स में था और हमने ये बताया था। इस प्रकार जो आपका उत्तर है, आपको ये पता है कि हाथी झुंड में केवल चौदह से पंद्रह वर्ष के बच्चे ही रहते हैं, माने ये सही है। फिर कह रहा है कि हाँ, झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी पूरे झुंड की नेता होती है। ठीक, ये भी हमने बताया, ये नोट्स में भी था हमारे। इस प्रकार ये एनसीईआरटी का है पूरा। ये इसका अर्थात ए और सी, इसका जो सही प्रश्न होगा, उत्तर होगा, वो ए और सी होगा। ठीक, आगे बढ़ा जाए, आगे देखते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ अगर हम लोग बढ़े तो आगे मिलेगा आपको, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीच में कुछ पतली पाउडर जैसी रचना दिखाई देती है जिन्हें कहते हैं। अब यह प्रश्न है कि पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीज में कुछ पतली पाउडर जैसी रचनाएं दिखाई देती हैं, वो क्या है? तो वास्तव में उन्हें हम कहते हैं पराग। क्या कहते हैं? पराग कहते हैं। जो फूल के बीच में होती है उन्हें हम क्या कहते हैं? पराग कहते हैं। और परागकणों और परागकोश से मुक्त होकर उसी जाति के जो पौधे होते हैं जायांग के वतिगाग तक पहुंचने की क्रिया को परागकरण कहा जाता है। ठीक, तो ये उसे क्या कहते हैं? पराग कहते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। मूलांकुर क्या होता है? देखिए अगर इसके सभी तथ्यों को देखें तो सबसे पहले यहाँ पे आएगा वतिकाग्र क्या होता है या स्वपराग क्या होता है। तो ये सभी अगर आप देखेंगे तो काफी लंबा हो जाएगा। जब एक पुष्प को परागकरण उसी पुष्प के वतिगाग पर उसी पौधे पर स्थिति अन्य पुष्पों के वतिगाग तक पहुंचता है तो उसे स्वपरागकरण कहते हैं। ठीक, मूलांकुर क्या होता है? जब किसी बीज को बोया जाता है तो सूर्य के दिशा में प्रांकुर, उसके विपरीत दिशा में मूलांकुर जाता है जो बाद में जड़ का रूप ले लेता है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यह है कि यदि यदि आप रेलगाड़ी द्वारा अहमदाबाद गुजरात जाएं तो आपको रेलवे स्टेशन पर अधिकतर बेचने वाली चीज़ों में क्या चीज़ बेचते हुए दिखाई देंगे। देखिए ये भी एनसीईआरटी में है, नोट्स में, मतलब अगर आप कहीं ना कहीं अगर एनसीईआरटी पूरा पढ़े हैं तो आपको बाहर से प्रश्न नहीं आने हैं, तो वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें दिखाई देंगी। तो यहाँ से यह प्रश्न में पूछना चाहता है कि अहमदाबाद गुजरात का प्रमुख व्यंजन क्या है, तो आपको पता होना चाहिए। ढोकला चटनी नींबू वाले चावल ये तो हो नहीं सकता कि ये होगा। चलिए आगे देखते हैं। छोले भटूरे, इडली चटनी, पूरी शाक तथा ठंडा दूध। तो इसका जो उत्तर होगा वो ढोकला, चटनी, नींबू और चावल। माने जो गुजरात है वहाँ के लोग का जो पसंदीदा भोजन है वहाँ के स्टेशनों पर ढोकला, चटनी, नींबू वाले चावल अधिकतर मिलेंगे, क्योंकि यहाँ की ये अस्थाई खाद्य भोजन है, यहाँ के लोग इस भोजन को काफ़ी पसंद करते हैं। ठीक, इसलिए यहाँ का ढोकला, चटनी, नींबू वाले चावल ही मिलेंगे। अगला प्रश्न है, ये भी हमारे ऊपर वाला भी एनसीईआरटी हमारे नोट्स में था, नीचे वाला भी हमारे नोट्स में था। ऑनलाइन नोट्स के लिए आप नंबर पे कॉल करके नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। ये आठ पेज की नोट्स है जो टेलीग्राम पे उपलब्ध है। टेलीग्राम पे सर्च करेगा durgeshsir बिना स्पेस दिए, वहाँ आपको मिल जाएगा।
फिर देखते हैं यहाँ पे, ये भी हमने आपको बताया था, पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका कारण क्या है? पक्षी अपनी गर्दन बहुत हिलाते हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? तो हम ये बताएं, इसलिए उड़ नहीं सकते, पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, पक्षियों की आंख छोटी होती है, उनके कान पंखों से ढके होते हैं। इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब होगा बी, पक्षियों की पुतली घूम नहीं सकती, इसलिए वो अपनी गर्दन को ही घुमाकर देखते हैं। ये आपके हमारे नोट्स में भी है और एनसीईआरटी किताब में भी है। ठीक, आपने इसलिए मैंने कहा था ना कि आपने अगर ऑनलाइन क्लास ज्वाइन किया है तो आप एक बार नोट्स को पूरी तरह से पढ़ के प्रीवियस ईयर पेपर जरूर सॉल्व कर लीजिएगा, ताकि आपको जब भी हम पढ़ाएं तो उसके हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सके, समस्याएं एक भी न रहने पाए। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते हैं, निदान के पश्चात कोई डॉक्टर रोगी से यह कहता है कि उसके खून में हीमोग्लोबिन की कमी है, तो उस रोगी को आयरन की कमी को करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। देखिए एक बात आप भी देख रहे हैं कि बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जो पिछले ईयर के ही प्रश्न है, थोड़ा-थोड़ा घुमाकर पूछा गया है। जैसे ये 2011 में भी आपने पढ़ा था, इस बार हम आगे की जो आज पढ़ रहे हैं इसमें भी है। तो मिला जुला के इसलिए हम बार-बार कहते हैं कि आप हमारे नोट्स और प्रीवियस ईयर पेपर अगर दोनों पढ़ लेंगे तो कहीं ना कहीं आपको इससे बेहतर स्कोर करने में मदद मिल जाएगी। अब हीमोग्लोबिन की कमी से क्या होता है, आपको पता है कि खून में हीमोग्लोबिन जब कमी हो जाती है तो क्या होता है, उसको पूरा करने के लिए आपको आयरन चाहिए। आयरन कहाँ से मिलेगा? आंवला, हरी पत्तेदार सब्जी, गुड़ आदि से मिलेगा। तो यहाँ पे क्या होगा, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, गेहूँ, संतरा, लेकिन यहाँ पे गेहूँ भी दे दिया इसलिए नहीं होगा। अब आते हैं आंवला, हरी पत्तेदार सब्जियाँ और गुड़, इसमें क्या होती है, आयरन का मात्रा अधिक मिलती है, इसलिए इसका जो उपयुक्त विकल्प है वो क्या होगा, डी सही होगा। आगे देखते हैं हम लोग, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए। क्या उद्देश्य होना चाहिए? यहाँ पे दिया है विषय की आधारभूत संकल्पनाओं की आधारभूत समझ का विकास करना, विषय के आधारभूत सिद्धांतों का स्मरण करना, कक्षा कक्षी अधिगम के विद्यालय को बाहर के जीवन से जोड़ना, स्वतंत्र रूप से प्रयोग करने की कुशलता अर्जित करना। तो आप जानते हैं इसको हमने बताया है, हिंदी के शिक्षण में ही हमने इसको पढ़ाया था, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005। इसका ये होगा कि कक्षा कक्षी अधिगम को विद्यालय के बाहर की दुनिया से जोड़कर बच्चों को पढ़ाना। और बाकी विकल्प क्यों नहीं होंगे ये भी आपको पता चले। यहाँ पे आधारभूत संकल्पनाओं, संकल्पना, थियरी, सिद्धांत, परिभाषा, ये सब प्राथमिक कक्षा में नहीं पढ़ाना है। फिर यहाँ पे सिद्धांत ये भी नहीं पढ़ाना है, स्वतंत्र रूप से कुशलता ये भी नहीं है। इस प्रकार आपका उत्तर क्या होगा, सी ही होगा। लोग कहते हैं ना कि चार के चारों विकल्प सही लगते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप एस 2005 अगर पूरा पढ़ लेंगे तो आपको यह डाउट क्लियर हो जाएगा कि नहीं, चारों विकल्प एक जैसे नहीं होते। आगे देखते हैं हम लोग, अगला प्रश्न आपके सामने है जो कि निम्नलिखित में कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यचर्या की आवश्यकता के अनुरूप नहीं है? क्या दिया आपका? निम्नलिखित में कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यचर्या की आवश्यकता के अनुरूप नहीं है? तो बताइए कौन सी नहीं है। इसमें आपके सामने कई विकल्प। पहला, उसे काम की दुनिया में प्रवेश लेने के लिए विद्यार्थी छात्रों ज्ञान और कौशल को लैस करना। देखिए नहीं है पूछा, ध्यान दीजिएगा इस प्रश्न में नहीं है पूछा है, मतलब कौन सा पाठ्यचर्या की आवश्यकता नहीं है किसके, पर्यावरण की कक्षा में। दूसरा, उसे शिक्षार्थी के पर्यावरण को सरोकार उत्पन्न करना चाहिए, शिक्षार्थियों को उन पद्धतियों और प्रक्रियाओं को अर्जित करने में शामिल रखना चाहिए जो नए ज्ञान उत्पन्न करने में आगे ले जाएं, या उसे शिक्षार्थियों को मानसिक स्तर के अनुकूल होना चाहिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा वो यहाँ पे देखिए है कि शिक्षार्थियों को ज्ञान एवं कौशल से लैस करना चाहिए। ये आपको नहीं करना क्योंकि आप सिखाने के लिए जा रहे हैं, न कि उन्हें रटाने के लिए, याद करने के लिए जा रहे हैं। इसलिए इसमें क्या होगा, जिसका उपयुक्त विकल्प है वो ए होगा, जो गलत है। ठीक, क्योंकि उसे काम की दुनिया के प्रवेश के लिए शिक्षार्थियों को ज्ञान एवं कौशल से लैस करना चाहिए। ये प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यचर्या की आवश्यकता के अनुरूप नहीं है। ठीक है, आगे आते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ अगर बढ़े तो अगला प्रश्न है कि एनसीईआरटी के पाठ्यपुस्तकों में पर्यावरण अध्ययन को उच्च प्राथमिकता और स्थान दिया गया है। उच्च प्राथमिकता और स्थान दिया गया, उसका क्या कारण है? आप हमें उस कारण को जरा ध्यान से बताइएगा। क्यों? विषय की आधारभूत संकल्पनाओं संकल्पनाओं की व्याख्या करने के लिए, चिंतन और विस्मरण के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराने के लिए, तकनीकी शब्दावली की सटीक परिभाषा उपलब्ध कराने के लिए, अधिक संख्या में अभ्यास प्रश्नों को शामिल करने के लिए। इसका उपयुक्त उत्तर क्या होगा आप बताइए। देखिए इसका जो उपयुक्त उत्तर होगा वो ये होगा कि चिंतन विस्मय विस्मय के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना है। देखिए इसका और भी यही सही विकल्प है, बाकी क्यों गलत है मैं बता दूं ताकि अगर आपके पास परीक्षा में प्रश्न आए आप कर ले जाएं। विषय की आधारभूत संकलन व्याख्या करने की व्याख्या करना गलत, तकनीकी शब्दावली सटीक परिभाषा ये भी गलत, परिभाषा रटना ये सब नहीं होगा। अधिक संख्या में अभ्यास प्रश्नों को शामिल करने के लिए भी नहीं है, ये सिखाना है, प्रमुख उद्देश्य पूछा है क्यों उच्च स्थान दिया गया है, वैसे नहीं तो ये भी सही हो सकता था। उच्च स्थान की बात करेगा तो चिंतन करना, आपने देखा होगा मैंने शिक्षण में पढ़ाया है। विस्मय के लिए विद्यार्थियों के अवसर उपलब्ध कराना, इन सभी ऐसे कारण हैं जो आपको एनसीईआरटी में दिए गए, स्थान दिया गया है, तो इसलिए इसका उपयुक्त जो विकल्प होगा वो बी है। आगे देखते हैं हम लोग।
पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तकों में कविताओं और कहानियों को शामिल करने के निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? ध्यान दीजिएगा कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे दिया देखिए, विषय को रुचि में, विषय में रुचि का विकास करना, भैया रुचि का विकास कहानियों से होगा, इसका मतलब ये सही है। पूछा कौन सा नहीं है, ध्यान दीजिए पहले ये तो ध्यान दीजिएगा, उद्देश्य नहीं है। नित्य और एकरस विषय वस्तु में बदलाव करना, ठीक। फिर शिक्षार्थियों को आनंद और मजा उपलब्ध, देखिए मजा उपलब्ध कराना, क्योंकि आप जानते हैं कहानी से मजा मिलता है। इसको मैंने आ, हिंदी शिक्षण में भी पढ़ाया, अगर आपने वीडियो ऑनलाइन क्लास जुड़ा हुआ होगा तो आपने इसको ध्यान से देखा होगा। तभी मैंने कहा ना कि पेड क्लास में आप ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। फिर शिक्षार्थियों के कल्पनाशील सृजनात्मक योग्यता को बढ़ावा देना नहीं है कि ये है और पूछा नहीं है, इसका उपयुक्त विषय होगा। नित्य और एकरस विषय वस्तु में बदलाव करना, ये नहीं होगा। आप विषय वस्तु में बदलाव नहीं करना चाहिए, बाकी चीजें हैं और यही नहीं है, इसलिए इसका उपयुक्त विकल्प जो होगा वो बी सही होगा। आगे देखते हैं हम लोग, पर्यावरण अध्ययन की एक अच्छी पाठ्यचर्या को बच्चों के प्रति सही, जीवन के प्रति सही और विषय के प्रति सही होना चाहिए। पाठ्यचर्या को निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सा उपर्युक्त आवश्यकताओं को पूरा नहीं करती है? कौन सा नहीं, फिर से देखिएगा यहाँ कह रहा है पूरा नहीं करती, नहीं शब्द जरूर ध्यान दीजिएगा। देखिए इसमें है कि जो या भय और पूर्वाग्रहों से मुक्त होने के मूल्य को बढ़ावा देना चाहिए, यह विषय को एक सामाजिक प्रक्रम के रूप में देखने के लिए शिक्षार्थियों हेतु आवश्यक है, यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया पर अधिक बल देती है, यह शब्दावली और परिभाषाओं पर बल देती है। तो नहीं है मतलब यही है, शब्दावली और परिभाषाओं पर बल देती है। जब मैंने कहा ना जहाँ पे शब्दावली आ जाए, परिभाषा आ जाए, रटना आ जाए, सिद्धांत आ जाए, वो कभी प्राथमिक कक्षा में हो ही नहीं सकते। एनसीएफ 2005 का सीधा सीधा उसका विपरीत होता है। इसलिए मैंने पहले कहा था कि एनसीएफ 2005 अगर आप पढ़ लेंगे तो कम से कम 30 से 40 क्वेश्चन आपके प्रतिवर्ष परीक्षा में पूछे जाते हैं, जहां से आप आसानी से कर लेंगे। इसलिए हमने एनसीएफ 2005 की आपको ऑनलाइन क्लास वालों को हमने नोट्स उपलब्ध करा दिया है, आप वहां से लेकर उसे प्रिंट करा के आप तैयार कर सकते हैं। ठीक, तो इस प्रकार यह होगा शब्दावली एवं परिभाषाएं। आगे देखते हैं कि नलिनी कक्षा तीन के शिक्षार्थियों को जानवर हमारे साथी प्रकरण से परिचित कर। नलिनी एक अध्यापिका है जो कक्षा तीन के जो बालक हैं उन्हें जानवर हमारे साथी प्रकरण से परिचित कराना चाहती है। प्रकरण को और अधिक रोचक तरीके से प्रस्तुत करने के लिए वह कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त युक्ति होगी? तो आप इसको कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ देखिए, विभिन्न जानवरों के चित्रों को प्रदर्शित करने वाले चार्ट का प्रयोग करना, विभिन्न जानवरों के चित्र को श्यामपट्ट पर बनाना, ये थोड़ा मुश्किल काम है। जानवरों तथा उनकी उपयोगिता पर आधारित फिल्म प्रस्तुत करना, या शिक्षार्थियों के पाठ्य पुस्तक में दिए गए चित्रों को देखने के लिए कहना। तो आपको पता होना चाहिए कि जानवर हमारे साथी को समझाने का जो सबसे रोचक तरीका होगा वो क्या होगा?
वो ये होगा कि जानवरों की उनकी उपयोगिता पर फिल्म प्रदर्शित करना, और फिल्म बच्चों में रुचकर भी होता है और उनके ज्ञान में वृद्धि कराना उपयुक्त युक्ति होगी, क्योंकि बच्चे दृश्य श्रव्य दृश्य के माध्यम से अधिक अच्छी तरीके से पर्यावरण कक्षा कक्ष को सीख सकते हैं या समझ सकते हैं। अगला प्रश्न हम देखते हैं, एनसीईआरटी के पर्यावरण की अध्ययन पाठ्य पुस्तक में प्रत्येक आठ पाठ के अंत में खंड को शामिल किया गया है। हम क्या समझे? यह सुझाव दिया गया है कि इस खंड में शामिल प्रश्नों के उत्तर सही हैं या गलत के रूप में आकलन किया जाएगा। यह परिवर्तन इसलिए नहीं किया गया है क्योंकि, इसको ध्यान से एक बार और समझ लीजिएगा, कक्षा पाँच की जो एनसीईआरटी के पर्यावरण के अध्ययन की जो पाठ्य पुस्तक है, प्रत्येक पाठ के अंत में खंड को शामिल किया गया है। हम क्या समझे? यह सुझाव दिया गया है कि इस खंड में शामिल प्रश्नों के उत्तर का सही या गलत रूप में आकलन नहीं किया जाएगा। यह परिवर्तन इसलिए किया गया है। देखिए, जो कक्षा पाँच की किताब में यह खंड देने का जो मुख्य उद्देश्य है कि जब बालक पूरे पाठ को पढ़े, पढ़ने के बाद, अध्यापक के द्वारा पढ़ाने के बाद छात्र उस खंड को हल करेगा तो यह जानकारी प्राप्त हो सकेगी वह छात्र किस प्रकार से कितना सीखा है। इस प्रकार इसका जो विकल्प होगा वह सी होगा। या तो इसको अगर सही विकल्प सी है, वैसे देखें बच्चों को उत्तर नहीं लिख सकते, आकलन शिक्षकों को असुविधा होता है, आकलन विषय निष्ठा कम करते हैं, तो इसका जो उपयुक्त उत्तर है वो आपका क्या है, सी ही है। क्या है आपका उपयुक्त विकल्प? सी है। कौन सा है? सी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। देखिए, इसे शेयर भी कर दीजिएगा अपने सभी साथियों को, और टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा, सर्च करिएगा durgeshsir, जहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। E-Learning With Durgesh पे आप जरूर जुड़िएगा, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है। हमारा Facebook page E-Learning With Durgesh है, वहाँ पे भी आप जुड़िएगा। क्योंकि कभी कभी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती, वो आपको मिल जाएगी। मैराथन क्लास भी आपको टेलीग्राम पर ही उपलब्ध हो जाएगी। आगे देखते हैं, अगला जो प्रश्न है वो ये है कि प्रयोगशीलता रोजन खोजना, जांच पड़ताल और प्रश्न पूछना पर्यावरण अध्ययन की सक्रिय अधिगम के अनिवार्य तत्वों का निर्माण करते हैं। एक शिक्षक खाना जो हमें खाना चाहिए की संकल्पना के बारे में बताने के लिए कौन सी गतिविधि की व्यवस्था करे। देखिए, कौन सी गतिविधि की व्यवस्था करे, ये भी आपके लिए मज़ेदार प्रश्न है। देखिए, इसमें श्यामपट्ट पर उस प्रकार की भोज्य पदार्थ का चित्र बनाना, ये भी बहुत ज़्यादा मतलब क्योंकि कितना चित्र बनाएगा। विभिन्न भोज्य पदार्थों को उदाहरण देना, प्रत्येक में अनिवार्य तत्व बताना। देखिए, ये तो सही है, लेकिन अनिवार्य तत्व बता के बच्चों को लौटाना नहीं है। फिर शिक्षार्थियों को कहना है सभी संभावित स्रोतों से संबंधित जानकारी एकत्रित करें या इस प्रकरण पर वीडियो दिखाता है। इसमें इसका जो विकल्प होगा वो वो आपका सी होगा, क्योंकि बालकों से कहता है कि सभी संभावित स्रोतों से संबंधित जानकारी एकत्रित करे।
क्योंकि प्रयोगशीलता खोजना, जांच पड़ताल और प्रश्न पूछना पर्यावरण अध्ययन की जो जो अधिगम है, ये सक्रिय अधिगम के अनिवार्य तत्वों का निर्माण करते हैं। जो अध्यापक होता है, खाना जो हमें खाना चाहिए कि संकल्पना के बारे में बताने के लिए बालकों से कहता है कि सभी प्रकार के स्रोतों संबंधित जानकारी एकत्रित करे कि हमने क्या खाया, क्या खाया, उससे क्या मिलता है, अपने पापा से पूछ कर मम्मी से पूछ कर आइए, उसके बारे में क्लास में चर्चा करना। इस प्रकार इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा वो सी होगा। अगला प्रश्न आप लोग ध्यान से देखिएगा। अगला जो है आपका ऊपर दिया गया है कि कक्षा चार के शिक्षार्थी को हवा सब जगह प्रकरण पढ़ाते समय गीतिका निम्नलिखित गतिविधियों करने की योजना बनाती है। योजना क्या बनाती है? शिक्षार्थियों को क्षेत्र में भ्रमण पर ले जाना, विशिष्ट उदाहरणों की संकल्पना की व्याख्या करना, संकल्पनाओं को समझने के लिए मल्टीमीडिया कैप्सूल का प्रयोग करना, प्रकरण से संबंधित प्रश्न पूछना। उपयुक्त प्रस्तावित गतिविधि में कौन सी प्रकरण को प्रभावी तरीके से पढ़ाने के लिए सार्थक नहीं है? यहाँ पे नहीं पूछा है, और जब नहीं पूछा जाएगा तो यहाँ पे हमें जानते हैं कि हवा के लिए शिक्षार्थियों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाना, ठीक है, क्योंकि हवा एक अदृश्य है, इसे केवल महसूस किया जा सकता है। और प्रश्न जो प्रकरण में प्रभावी तरीके से पढ़ाने के लिए सार्थक गतिविधियां विशिष्ट उदाहरणों की संकल्पना की व्याख्या करना हो सकता है, संकल्पनाओं को समझने के लिए मल्टीमीडिया कैप्सूल का प्रयोग करना, प्रकरण संबंधित प्रश्न पूछना शामिल हो सकता है। लेकिन उसके लिए भ्रमण पर ले जाना क्योंकि अदृश्य है, इसलिए यह उसकी उपयुक्त विधि नहीं होगी और इसका सार्थक नहीं है, मतलब ए सार्थक नहीं है, बाकी बी सी डी सार्थक है, इसलिए इसका उपयुक्त विकल्प जो होगा वो ए होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ें। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में विभिन्न प्रकरणों में खंड प्रकरणों में एक खंड करके देखो शामिल किया गया, इसका उद्देश्य क्या है? दिया गया है क्या कि एक खंड करके देखो में इसका क्या उद्देश्य है। तो बताइए इसमें क्या उद्देश्य होगा। पहला, प्रत्यक्ष हस्तपरक अनुभव उपलब्ध कराना, परीक्षा में निष्पादन को सुधारना, वैज्ञानिक शब्दावली की परिभाषा सीखना, घरों में शिक्षार्थियों की व्यवस्था व्यस्त रखना, क्या उपयुक्त होगा? देखिए इसका उत्तर सही से सही है कि करके देखो। करके देखो का मतलब क्या है? प्रत्यक्ष हस्तपरक अनुभव द्वारा उपलब्ध कराना, ठीक, जैसे नाव बनाना या लकड़ी की कोई सामग्री बनाना, छोटा मोटा खिलौना बनाना, तो उससे क्या होगा उन्हें, देखिए यहाँ पे ये घर में से ज़्यादा व्यस्त रखना ये गलत हो जाएगा, शब्दावली है वो गलत हो जाएगा, सुधार लाना ये भी गलत हो जाएगा, कि हमने पहले बताया एनसीईआरटी 2005, इसलिए मैं कह रहा हूँ ना बार बार एनसीईआरटी 2005 पढ़ लीजिएगा, उसका उपयुक्त विकल्प ए होगा, ठीक, क्योंकि आप जानते हैं कि पर्यावरण के जो खंड है दे, करके देखो में प्रत्यक्ष हस्तपरक अनुभव को उपलब्ध कराना है ताकि बालक क्रिया कर, विधि के करके सीखे और ये शिक्षा देखने के विकास में, उसके अधिगम में विकास में काफ़ी अहम योगदान भी देती है। अगला प्रश्न जो है आपका वो देखिए हम लोग, काफ़ी मज़ेदार प्रश्न है। पर्यावरण अध्ययन में एक अच्छे दत्तकार का मुख्य लक्ष्य होना चाहिए। क्या होना चाहिए? मुख्य लक्ष्य होना चाहिए। क्या होना चाहिए? आइए इसके बारे में देखते हैं कि प्रभावी अधिगम के लिए पाठ की दोहराई, समय के बेहतर उपयोग सुनिश्चित करना, शिक्षार्थियों का अनुशासन बनाए रखना, अधिगम विस्तार के अवसर उपलब्ध कराना। देखिए दत्तकार का मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि एक अच्छे दत्तकार का जो लक्षण होता है कि बालक पर्यावरण अध्ययन संबंधित विषयों को जानने में रुचि उत्पन्न होगी, पर्यावरण अध्ययन में कार्य में रुचि पूर्ण संपन्न करेगा। इस प्रकार जिसका उपयुक्त विकल्प होगा वो डी होगा। अधिगम विस्तार के अवसर को उपलब्ध कराना है। अनुशासन बनाना, निश्चित कराना, दोहराना, ये सभी गलत है। इसका जो उपयुक्त प्रभावी जो मुख्य लक्ष्य होगा वो अधिगम विस्तार के अवसर उपलब्ध कराना ही होगा। आगे देखते हैं हम लोग। अगला है कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन करने का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। देखो मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? देखिए पर्यावरण के अध्ययन के शिक्षक के रूप में चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन करने का जो मुख्य उद्देश्य है यह भ्रमण विधि के अंतर्गत आता है। तो इसमें है कि आनंद और मजा उपलब्ध कराना, ये हो ही नहीं सकता। फिर कह रहा है कि नित्य शिक्षण कार्यक्रम एक रास्ता बदलाव करना, ये भी नहीं हो सकता। शिक्षा शिक्षार्थियों को सक्रिय अधिगम अनुभव उपलब्ध कराना, शिक्षा गुणवत्ता के बारे में अभिभावकों को संतुष्ट करना। तो देखिए यहाँ पे अभिभावकों को भी संतुष्ट नहीं करना, इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा शिक्षार्थियों को सक्रिय अधिगम अनुभव उपलब्ध कराना, अर्थात इसका जो सबसे उपयुक्त विकल्प है वो सी होगा। कि जानते हैं कि चिड़ियाघर के भ्रमण का जो आयोजन करने का जो मुख्य उद्देश्य होता है बालक के सक्रिय अधिगम अनुभव उपलब्ध कराना। सक्रिय अधिगम के माध्यम से बालक पर्यावरण अध्ययन के प्रति रुचि उत्पन्न होगी, जिससे वे पर्यावरण अधिगम में सक्रिय रूप से भाग ले सकेंगे और वह ज़्यादा से ज़्यादा <clears throat> सीख पाएंगे। फिर हम देखते हैं, <clears throat> देखिए इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। ऑनलाइन क्लास के लिए यहाँ पे जो नंबर दिया गया इस पर नंबर पे करके ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे नोट्स भी उपलब्ध है और आपको पता होगा जो चीज़ें भी हम लोग पढ़ रहे हैं हमारे नोट्स पे उपलब्ध है। एन सी दो हज़ार पाँच में, क्योंकि एन सी आर टी बेस पर है और यहाँ पे एन सी आर टी नोट्स भी उपलब्ध है जो ऑनलाइन क्लास के माध्यम से मिल पाएगा। लेकिन टेलीग्राम ऐप पर जरूर जुड़िएगा, durgeshsir सर्च करके। आगे देखते हैं हम लोग अगला जो प्रश्न आपके सामने है कि एक सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? कौन सा उद्देश्य नहीं है? तो इसमें आपको बहुत सरल तरीका एक ट्रिक भी है, अगर आपको जानना तो ट्रिक में है कि इससे बच्चों की मुख्य शब्दावली सही परिभाषा याद करने के योग्य बनाना, परिभाषा याद करना, रटवाना, ये सभी पर्यावरण एनसीएफ 2005 का विरोध करता है, इसलिए प्राथमिक कक्षा में हो ही नहीं सकता। तो यहाँ उद्देश्य नहीं है पूछा, तो नहीं है पूछा तो रटना, परिभाषा, यही सब आएगा। आइए इसमें देखते हैं कि करके इसमें सबसे उपयुक्त विकल्प ए, इसमें बालकों को विद्यमान विचार अभ्यास प्रश्नों करने के लिए योग्य बनाना ये सही है, मतलब सही है मतलब कि इसमें नहीं है पूछा है इसलिए मैं बता रहा हूँ। बच्चों में समाज के जिम्मेदार सदस्य के रूप में बढ़ाने में योग्य होना चाहिए, बच्चे संस्कृति अभ्यास विविधता का सम्मान करने योग्य बनाना चाहिए, ये सभी सही, जो गलत है वही सही है इसमें, मतलब इसका उपयुक्त विकल्प डी सही होगा क्योंकि ये यहाँ पे उद्देश्य नहीं है पूछा और ऊपर के जो तीन है ये उद्देश्य है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कविता पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में गरीबी, निरक्षरता और वर्ग असमानता जैसे सामाजिक मुद्दों पर बल देना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम अनुभव इस उद्देश्य की प्राप्ति में अधिक प्रभावी होगा? तो यहाँ पे देखिए क्या क्या है इंपॉर्टेंट। संबंधित मुद्दों पर विशेष व्याख्यानों का आयोजन करना, शिक्षार्थियों से संबंधित सामाजिक मुद्दों पर चार्ट तैयार करने के लिए कहना, शिक्षार्थियों के संबंध में जानकारी एकत्रित करना, उनका विश्लेषण करने के लिए सामूहिक परियोजना लेने के लिए कहना, या शिक्षार्थियों के संबंधित मुद्दों पर स्लोगन लिखने के लिए कहना। इसमें सबसे उपयुक्त क्या होगा आप बताएं, इसमें सबसे उपयुक्त क्या होगा? देखिए इसमें सबसे उपयुक्त होगा कि बालकों या शिक्षार्थियों से संबंधित जानकारी एकत्रित करें, उनका विश्लेषण करने के लिए सामूहिक परियोजना के लिए कहना। ये सबसे इसका उपयुक्त विकल्प है क्योंकि इसके बारे में ऊपर भी हम लोगों ने पढ़ लिया था ऊपर, क्योंकि इस उद्देश्य की प्राप्ति हेतु अधिगम प्रभावी अधिगम अनुभव होगा क्योंकि शिक्षार्थी संबंधित जानकारी एकत्रित करना, उनका विश्लेषण करना, सामूहिक परियोजना लेने के लिए कहना। आगे देखते हैं हम लोग, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में रचनात्मक आकलन को शामिल नहीं करता है। फिर देखिए नहीं करता, इसको ध्यान दीजिएगा, शामिल नहीं करता है। जब नहीं करता जाएगा उसमें हम लोग को क्या करना होगा, उसके लिए शिक्षार्थियों अधिगम रिक्तियों की पहचानना, शिक्षण कमियों की पहचानना, शिक्षार्थियों सीखने को बढ़ाना, शिक्षार्थियों ग्रेडिंग और रैंकिंग। देखिए रैंकिंग करना, उनकी ग्रेडिंग करना, ये इसका सीधा सीधा विरोध करता है। मैंने आपके पर्यावरण शिक्षण में पढ़ा, अगर आपने देखा होगा तो आपको याद है, उनकी कमियों को पहचानना और ग्रेडिंग करना, ये उसके रैंकिंग शामिल नहीं करता क्योंकि पर्यावरण अध्ययन में रचनात्मक आकलन शामिल है। इसलिए इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा वो क्या होगा, डी होगा। क्या होगा, डी होगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नीचे दिया गया कुछ उसको ध्यान से एक बार देखते हैं। क्रियाकलाप, खानों का उत्खनन, खानों का उत्खनन, खुदाई करना, बांधों का निर्माण, बाजार में बेचने के लिए पत्तियों, जड़ी बूटी इकट्ठा करना, बांस की टोकरी बुनना, गिरे हुए पत्तों का पत्तल बनाना। आइए इनसे जुड़े क्या क्या महत्वपूर्ण चीजें उनको भी देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है कि यहाँ पे नीचे देखो कुछ क्रियाकलाप है। अब कह रहा है कि नीचे क्रियाकलाप कौन से जंगलों के गायब होने के लिए जिम्मेदार है, इनमें से जंगल से गायब होने के लिए कौन कौन जिम्मेदार है। ठीक, तो आइए देखते हैं कौन कौन सबसे ज्यादा जिम्मेदार है। पहला तो है खानों को उत्खनन या खुदाई। देखो खुदाई करेंगे तो जंगल गायब होगा, इसका मतलब ये विकल्प सही है। फिर कह रहा है बांध का निर्माण करना। देखिए बांध का निर्माण करने से भी क्या होगा कि जंगल खुदाई होगी, वहां से जंगल गायब होंगे। फिर कह रहा है बाजार में बेचने के लिए पत्तियां जड़ी बूटी इकट्ठा करना, इससे तो नहीं गायब होगा। बांस की टोकरी बुनना, गिरे पत्ते बुनना, देखिए ये तीनों से जंगल गायब नहीं होगा, लेकिन इन दोनों से क्या होगा, जंगल गायब हो जाएगा। इस प्रकार ए और बी सही है, तो ए और बी दोनों सही है। इसका विकल्प उत्तर होगा बी, अर्थात ए और बी दोनों। आगे देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न जो है वो है कि कांसे के बारे में सही कथन। देखिए यहाँ से प्रश्न आ चुके हैं और मैंने आपको एनसीईआरटी के नोट्स में भी अपने पढ़ाया है, ऊपर भी जो हमने पढ़ा जस्ट प्रश्न वो भी हमारे नोट्स में था। ठीक, तो यहाँ पे है कि कांसे के बारे में सही कथन है। कांसे के बारे में सही कथन अगर देखें तो कांसे लोहे कांसा लोहे चांदी तथा स्वर्ण की भांति एक तत्व है। क्या है? एक तत्व है, नहीं धातु है, आपकी आपको जानकारी होना चाहिए। कांसे को तांबा तथा टीन में पिघलाकर तैयार किया जाता है। हाँ ये सही है, कांसे को तांबा तथा टीन से पिघलाकर तैयार किया। यह प्रश्न पूछा जा चुका है, नोट्स में भी हमारे है। कांसा अत्यंत मजबूत होता है, इसे तोप तथा मूर्ति बूथ बनाई जाती है। फिर क्या रहा है, कांसे के बर्तन एल्युमिनियम बर्तन की तुलना में हल्के और अधिक मजबूत होते हैं। इस प्रश्न का जो उपयुक्त विकल्प है वो क्या होगा? इसका जो सबसे उपयुक्त विकल्प है वो होगा आपका बी और सी। आप जानते हैं कि कांसा तांबा टीन को मिलाकर बनाया जाता है, ये अत्यंत मजबूत होता है, इससे तोप मूर्ति बूथ बनाई जाती है। ठीक है, आगे बढ़े हम अगले प्रश्न की तरफ। इसका उत्तर आपको समझ में आ गया कौन सा है ना, इसका उत्तर है बी तथा सी। देखिए ये प्रश्न की मैपिंग से मैंने मैपिंग आप लोग को पढ़ा भी दिया है। गांधीधाम गुजरात में रहने वाला कोई व्यक्ति पहले भोपाल मध्य प्रदेश और फिर हैदराबाद आंध्र प्रदेश जाना चाहता है, उसके सफर में दिशाएं क्या होगी? देखिए पहले गुजरात है, गुजरात देखिए अगर हम भारत का मैप अगर आप यहाँ पे देखें तो इस तरह से दक्षिण भारत है, तो यहाँ पे कह रहा है कि पहले कहाँ जा रहा है कोई व्यक्ति, यहाँ से भोपाल गया, भोपाल से फिर गया आंध्र प्रदेश, तो पहले किधर गया? पहले वो पूरब गया फिर दक्षिण गया। कहाँ गया? पहले पूरब गया फिर दक्षिण में गया। इस प्रकार उत्तर क्या है आपका, कौन सा विकल्प है? विकल्प ए होगा, पहले पूर्व दिशा में गया फिर दक्षिण दिशा की तरफ गया। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। देखिए हमने इसलिए पढ़ा, यहाँ से प्रश्न आते हैं। देखिए किसी शहर को मानचित्र पर यह लिखा गया है कि स्केल एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर होते हैं। यदि मानचित्र पर किन्हीं दो स्थान के बीच की दूरी 15 सेंटीमीटर हो तो 15 सेंटीमीटर तो दोनों बीच की दूरी एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर, तो 15 सेंटीमीटर 15 गुणे 110, तो 15 गुणे 110 अगर आप करेंगे तो कितना आएगा 1650 मीटर। तो यहाँ पे होगा 1650 मीटर। लेकिन हम देखते हैं 1650 मीटर विकल्प नहीं है, किलोमीटर है, तो 1650 मीटर को किलोमीटर में बदलने के लिए 1000 से भाग देंगे। मापन में हमने पढ़ाया है, एक जीरो जीरो कर के दो में दशमलव लग जाएगा, एक दशमलव छः पाँच किलोमीटर, अर्थात इसका जो उपयुक्त विकल्प है वो क्या होगा आपका डी होगा। क्या होगा? डी होगा। इसका उपयुक्त विकल्प डी होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। माउंट एवरेस्ट एक भाग है, क्या है? माउंट एवरेस्ट एक भाग है किसका? भारत का, तिब्बत का, नेपाल का या म्यांमार का, किसका है? देखिए माउंट एवरेस्ट क्या है, किसका भाग है? नेपाल का एक भाग है। किसका है? नेपाल का एक भाग है। नेपाल में इसे माउंट एवरेस्ट हिमालय सबसे, और उसे माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी ऊंचाई 8848 मीटर। तिब्बत का पठार सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। म्यांमार का पोपा जो ज्वालामुखी है। भारत का जो सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी केटू गाडविन ऑस्टिन है। और भारतीय सीमा के अंदर अगर देखा जाए सिक्किम में कंचनजंगा है, तो नेपाल में है, और नेपाल में इसे सागर माता के नाम से भी जाना जाता है। आते हैं अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जो लास्ट प्रश्न है वो यहाँ पे दिया गया है, नीचे दिए गए कर्तव्य उत्तरदायित्वों का अध्ययन कीजिए। अन्य लोगों का सामान उठाने में मदद करना चाहिए, पूरे ग्रुप को आगे चलकर ताकि ग्रुप पीछे ना चले, साथी के बीमार होने पर रखना, उनके लिए खाना पीना इंतजाम करना, जो चल न जाए उनको रुकने के लिए कहना, रुकना आराम करने के लिए अच्छी जगह ढूंढना। इसमें दिखा है माउंटेनियरिंग ग्रुप लीडर की जिम्मेदारी में उपयुक्त का चयन कीजिए। देखिए अगर माउंटेनियरिंग का यहाँ पे कहा जाए तो इसमें कौन कौन सा होगा। पहले तो ए, अन्य लोगों को सामान उठाने में मदद करना चाहिए, तो सही है, मतलब इसका ए तो हो ही गया। फिर कह रहा है कि अगला, पूरे ग्रुप में आगे चलना ताकि ग्रुप पीछे चले, ये भी नहीं सही है। भाई आप आगे चले पीछे कर कोई दिक्कत हो जाएगी, ये गलत है आपका। फिर आगे देखते हैं, जो, जो चल ना पाए उन्हें रुकने के लिए कहना, ये भी नहीं, क्योंकि माउंटेनिंग ले जा रहे हैं सबको साथ लेके जाएंगे तो ये भी गलत हो जाएगा आपका। फिर कह रहा है कि साथी के बीमार होने पर उनका ध्यान रखना और सबके लिए खाने पीने का इंतजाम करना, देखिए सही है। देखिए लोगों को सामान उठाने में मदद करना, क्योंकि आपका काम मदद करना है, जो बीमार उनका ध्यान रखना है। फिर कह रहा है रुकने और आराम करने के लिए अच्छी जगह ढूंढना, इसका आपका ए सही हो गया, डी हो गया, ई हो गया, अर्थात आपका जो विकल्प वो डी सही है। इस प्रकार आप भी हम लोगों ने पर्यावरण के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर लिया। अब आपको और प्रैक्टिस सेट चाहिए तो टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, UPTET और CTET के लिए सर्च करिएगा durgeshsir बिना स्पेस दिए, और E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा। और यहाँ पे हमारा टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करके यहाँ से जुड़ सकते हैं, दिया गया है। हमारे एक ऑनलाइन क्लास उपलब्ध है, नोट्स उपलब्ध है, सुपर टेट, टेट, CTET सभी का ऑनलाइन क्लास नोट्स उपलब्ध है। इस वीडियो को सभी को शेयर कर दीजिए, क्योंकि नोट्स हमारे आपको पूरे पूरे पर्यावरण के हर एक नोट्स आपको एनसीईआरटी पैटर्न मिलेंगे। और हमारी संस्था जौनपुर में, वाराणसी में संचालित है। अगर ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं तो जौनपुर वाराणसी में आपका मोस्ट वेलकम है। इसी साथ आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने सभी साथियों को।